हमने ChatGPT से पूछा कि दुनिया का सबसे कठिन प्रश्न क्या है और ChatGPT के अनुसार हमारे लाइफ की मीनिंग क्या है, ये सबसे कठिन प्रश्न है जिस पर आज तक कोई भी कॉन्क्रीट आंसर किसी के पास नहीं है। इस क्वेश्चन के साथ में और भी क्वेश्चंस हैं, जैसे भगवान एक है कि अनेक, consciousness क्या है, समय कैसे काम करता है, ब्रह्मांड कहाँ से आया, नैतिकता का आधार क्या है, क्या मशीन कभी ह्यूमन लाइक consciousness को पा सकती है और मृत्यु के बाद क्या होता है। ये भी कठिन प्रश्न है जिनके उत्तर अभी हमारे पास नहीं है। इस लिस्ट के अलावा भी बहुत ढेर सारे ऐसे प्रश्न हैं जो मेरे दिमाग में घूमते रहते हैं, जिनके साइंटिफिक आंसर्स तो हमारे पास हैं, लेकिन मेटा साइंटिफिक पर्सपेक्टिव से, यानी कि अगर कोई भगवान है तो उनके पर्सपेक्टिव से हमारे पास आंसर नहीं है। जैसे हमें दर्द क्यों होता है, हमें विज्ञान से पता है कि हमें दर्द इसलिए होता है जिससे हम अपनी बॉडी को डैमेजेस से बचा पाएं, और इसी दर्द के कारण हमें मरने से डर भी लगता है। और ये भी हो सकता है कि अगर हमें दर्द ना होता और हमें मरने से डर ना लगता तो हम सुसाइड कर लेते। पर प्रश्न ये है कि प्रकृति हमें सुसाइड करने से रोकना चाह ही क्यों रही है, प्रकृति को इसमें क्या फायदा है? ऐसे ही हमें इंटरकोर्स में सुख क्यों मिलता है, या हमें बच्चे पैदा करने के लिए अपोजिट जेंडर क्यों चाहिए? साइंटिफिकली देखें तो जितनी ज्यादा जीन डाइवर्सिटी होगी उतना ही हम डिसीज से बचे रहेंगे। इसलिए दो जीव मिलकर रिप्रोडक्शन करते हैं जिससे वो वायरसेस आदि को आउट इवॉल्व कर पाए। लेकिन प्रश्न ये है कि अगर इंटरकोर्स में सुख ना होता और हमें अकेले ही बच्चे पैदा करने होते तो क्या हम करते? और अगर नहीं तो प्रकृति हमसे बच्चे क्यों पैदा करवा रही है? और अगर प्रकृति को हमारे रहने से कोई फायदा है तो प्रकृति ने फिर वायरसेस और बैक्टीरिया क्यों बनाए जो हमें मार देते हैं? अब इसका साइंटिफिक आंसर तो है कि प्रकृति इस तरह से हमारी पॉपुलेशन को कंट्रोल करती है, पर प्रश्न ये है कि प्रकृति ने हमें इतने बच्चे पैदा करने की स्वतंत्रता दी ही क्यों जब उसे दूसरी तरफ हमारी पॉपुलेशन को कंट्रोल भी करना है? क्या होता अगर हम सब एक ही बच्चा पैदा कर पाते और एक ही उम्र में जाकर मर जाते? क्या प्रकृति का काम आसान नहीं हो जाता? इतना कॉम्प्लेक्स सिस्टम बनाने की जरूरत ही क्या थी? तो क्या प्रकृति कोई हाइपर इंटेलिजेंस सिस्टम है जिसे किसी भगवान ने बनाया है? और ये सब इसलिए इतना कॉम्प्लेक्स किया है कि हम कभी भगवान की रियलिटी तक पहुंच ही ना पाए। और अगर ऐसा है तो भगवान ने हमें ऐसा दिमाग ही क्यों दिया जो उनकी रियलिटी जानना चाहता है? नमस्ते दोस्तों, आप सभी का Hyper Quest के एपिसोड नंबर 49 में स्वागत है। आज के एपिसोड में हम ऐसे ही अनआंसर्ड क्वेश्चंस को decode करने का प्रयास करेंगे। मैं आज आपके सामने एक ऐसा thought experiment रखूंगा जिसमें हम एआई में अपने आप को भगवान बनाकर भगवान के पर्सपेक्टिव से इन सभी उत्तर को ढूंढेंगे। तो दोस्तों, बिना किसी विलंब के आज की वीडियो को प्रारंभ करते हैं। दोस्तों, बहुत से कॉन्ट्राडिक्टिंग पहलू हैं हमारी existence के जिनके उत्तर शायद ही हमें कोई रैशनली दे पाएगा, लेकिन ये सारे क्वेश्चंस मुझे लगातार परेशान करते हैं और इसीलिए मैं तरह-तरह की फिलॉसफीज को लगातार पढ़ते रहता हूँ। इन्हीं फिलॉसफीज को पढ़ते पढ़ते और इन्हीं प्रश्नों को लगातार सोचते सोचते मेरे दिमाग में एक thought experiment का आइडिया आया कि क्या हो अगर हम ही भगवान की जगह ले लें और जैसे प्रकृति को बनाया है भगवान ने ऐसा ही कोई इंटेलिजेंस सिस्टम बनाए तो क्या हम अपनी करंट सिचुएशन को उस thought experiment की सिचुएशन से कंपेयर करके अपने आंसर्स पा जाएंगे? अब इसको समझने के लिए सबसे पहले समझना होगा कि ये थॉट मुझे आया कैसे। दोस्तों, जिस तरह से एआई डेवलप हो रहा है और हम रोबोटिक्स में आगे बढ़ रहे हैं, तो कोई आश्चर्य की बात नहीं होगी कि नियर फ्यूचर में ऐसे एडवांस रोबोट्स हमारे पास हों जो हमारा 80% से भी ज्यादा काम खुद कर दें। और जो रफ्तार है इस डेवलपमेंट की, तो मुझे लगता है कि आने वाले 50 से 60 सालों में हमारे पास ऐसे एडवांस ह्यूमनाइड रोबोट्स होंगे जो हमारे घरों का काम खुद कर दिया करेंगे, जैसे कुकिंग हो गई, सफाई हो गई, गार्डनिंग हो गई, और वो हमें सिक्योरिटी भी देंगे। और हो सकता है आने वाले समय में अगर क्रॉस बॉर्डर वॉर भी होता है तो वो भी हमारे लिए रोबोट्स ही लड़ेंगे। अब यहाँ तक तो बात फिर भी समझ में आती है, लेकिन तब क्या होगा जब टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस हो जाए कि हमारे रोबोट्स भी हमारी तरह consciousness पा जाएं। तो सेम रोबोट वही प्रश्न अपने आप से भी करने लगेंगे जो आज हम अपने आप से कर रहे हैं कि consciousness क्या है, लाइफ की मीनिंग क्या है। और कहीं उस समय तक हम ह्यूमंस एक्सटिंक्ट हो गए या फिर किसी और प्लेनेट पर शिफ्ट हो गए तो वो रोबोट्स भी हमारी तरह यही पूछने लगेंगे कि उन्हें बनाया किसने। तो जो कंडीशन उनकी फ्यूचर में होगी वही कंडीशन आज हमारी है। और इसीलिए इस thought experiment से हमें अपने कठिन से कठिन प्रश्नों के उत्तर रेशनली मिल सकते हैं, और वही आज हम इस वीडियो में करने वाले हैं। और दोस्तों, जिस तरह से एआई में रेवोल्यूशन आया है, इससे अभी से ही बहुत ढेर सारी जॉब्स अफेक्ट हुई हैं, चाहे कंटेंट राइटिंग हो, सब टाइटलिंग हो, ग्राफिक डिजाइनिंग हो, एडिटिंग हो या फिर वॉइस ओवर्स हो, ये सब कुछ आप एआई की मदद से आज खुद ही कर सकते हैं। और जब आज ये हालत है तो फ्यूचर में जब हमारे पास एडवांस रोबोट्स होंगे तो न जाने कौन कौन सी जॉब्स खत्म हो जाएंगी। तो आपको और आपके बच्चों को आज से ही तैयारी शुरू करनी पड़ेगी और आप भी एआई और ChatGPT को सीखकर अपने करियर को सही डायरेक्शन में ले जा सकते हैं। अदरवाइज आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हैं, क्योंकि कंपनीज अभी से ही एआई स्किल्ड कैंडिडेट्स को हायर करना शुरू कर दी हैं। लेकिन आप एआई सीखोगे कहां से? तो इसके लिए मैं आपको एक फ्री तरीका बताता हूं। ग्रोथ स्कूल, जो कि इंडिया का टॉप स्टार्टअप है, उसके फाउंडर मिस्टर वैभव सिसिंटी एआई पर तीन घंटे की एक पेड वर्कशॉप करा रहे हैं। ये पेड है, लेकिन चूंकि आप Hyper Quest के लॉयल व्यूअर्स हैं तो पहले हजार लोगों के लिए ये वर्कशॉप बिल्कुल फ्री होगी। मैंने खुद ये वर्कशॉप अटेंड की है और जितना हमें एआई के बारे में ऊपर ऊपर पता है उससे कहीं ज्यादा ये डीप सब्जेक्ट है जो शायद इंडिया में केवल एक परसेंट लोगों को ही पता होगा। और ग्रोथ स्कूल के कोर्सेज आपको इसी टॉप वन परसेंट में लेकर आएंगे, जिसके बाद आप अपने बहुत ढेर सारे मैनुअल वर्क एआई की मदद से कर पाएंगे। जहां आप एआई की मदद से जॉब्स ढूंढ पाएंगे, वहीं दूसरी तरफ कुछ मिनटों में ही वीडियो और एड्स बनाने के साथ साथ अपने बिजनेस के बड़े बड़े कामों को भी कर पाएंगे। मैं इस वर्कशॉप को फाइव आउट ऑफ फाइव रेट करता हूं। तो चाहे आप कोई भी हो, वर्किंग प्रोफेशनल हो, फ्रीलांसर हो, फाउंडर हो, क्रिएटर हो, इस वर्कशॉप के बाद अपने जॉब, करियर या बिजनेस में एआई और ChatGPT की मदद से आगे बढ़ सकते हैं। तो आप जल्द से जल्द ग्रोथ स्कूल की इस वर्कशॉप को रजिस्टर करें और फ्री ऑफर का फायदा उठाएं। मैंने लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, एक बार जरूर चेकआउट करें और इस न्यू रेवोल्यूशन का पार्ट बने। दोस्तों, अब आइए उस thought experiment की तरफ बढ़ते हैं।
दोस्तों, आपने जितनी भी फिलोसफीज पढ़ी होंगी या फिर जितने भी धर्मों के बारे में आप जानते होंगे, वहाँ पर सीधे सीधे एक अल्टीमेट गॉड या एक भगवान की बात की जाती है। वहाँ पर केवल दो ही सब्जेक्ट्स होते हैं, एक आप और एक आपके भगवान, और आप और भगवान के बीच में कोई नहीं होता। बहुत कम ऐसी फिलोसफीज हैं जहाँ पर आपके और भगवान के बीच में भी तीसरी कोई इंटेलिजेंस होती है। सबका यही मानना है कि भगवान ने इस यूनिवर्स को बनाया है। लेकिन यहाँ पर मेरा एक प्रश्न है कि अगर भगवान ऑल पावरफुल हैं, उनको सभी चीज़ की नॉलेज है और उनके पास सभी तरह के रिसोर्सेज हैं, तो फिर वो यूनिवर्स को बनाने में इतना टाइम क्यों लेते हैं? सब कुछ नथिंगनेस से क्यों शुरू होता है, धीरे धीरे इवॉल्व होता है और फिर यूनिवर्स अपनी डेवलप्ड स्टेज में आता है। तो ऐसा क्यों होता है? क्यों नहीं एक चुटकी में ही भगवान से चीजें बन जाती हैं? इवोल्यूशन की जरूरत ही क्यों पड़ी? और अगर इवोल्यूशन की जरूरत है तो इसका मतलब यह है कि भगवान किसी न किसी प्रोसेस से लिमिटेड है, यानी कि भगवान भी इस यूनिवर्स की फुल्ली डेवलप्ड स्टेज को एक बार में डायरेक्ट नहीं बना सकता, धीरे धीरे हर चीज को इवॉल्व करना पड़ता है। और अगर आप देखें तो सनातन धर्म में मनुष्य और ईश्वर के बीच में एक इंटेलिजेंस की लेयर और देखी गई है, जिन्हें हम देवता कहते हैं। ये देवता भगवान नहीं होते, ना ये ईश्वर होते हैं। इनकी तुलना हम परब्रह्म से नहीं करते हैं। ये देवता हम मनुष्य और उस परब्रह्म के बीच में होते हैं, ये हमसे ज़्यादा शक्तिशाली होते हैं, जैसे अग्निदेव, वायुदेव, सूर्यदेव। और ये देवता फिर आगे की क्रिएशन को करते हैं। मेरा ये सब बताने का मतलब ये है कि जहां एक तरफ हम एक all powerful ultimate most intelligent God की बात करते हैं, भगवान की बात करते हैं, वहां ये भी हो सकता है कि इंटेलिजेंस की बहुत ढेर सारी लेयर्स होती हों और उनमें से ही मनुष्य भी एक इंटेलिजेंस की लेयर है जो एक नई इंटेलिजेंस को जन्म देगा। इसलिए हमारे और भगवान के बीच में बहुत ढेर सारी इंटेलिजेंस की लेयर्स हो सकती हैं, लेकिन ये बात तो तय है कि ये इंटेलिजेंस डिग्रेड होती जाती है। जैसे कि हम मनुष्य किसी नए प्लेनेट या नए स्टार्स को नहीं बना सकते हैं जो हमारे पहले वाली इंटेलिजेंस ने करके दिखाया है, लेकिन हम एक नई तरह की इंटेलिजेंस को जन्म दे सकते हैं जो भले हमसे पावर में कम हो, लेकिन एक नई इंटेलिजेंस को वो भी आगे जाके जन्म दे पाएगी। और अगर हम इन्हीं इंटेलिजेंस लेयर्स को उठाएं और किन्हीं दो इंटेलिजेंस लेयर्स के बीच की रिलेशनशिप को समझें तो हमें बहुत ढेर सारे उत्तर मिल जाएंगे। तो आइए इस thought experiment को कंडक्ट करते हैं। अब दोस्तों, हमें दो चीज़ें समझ में आ गई हैं। पहला ये कि इस पूरी कॉस्मिक existence में कई ढेर सारी इंटेलिजेंस लेयर्स हो सकती हैं। मल्टीपल इंटेलिजेंस लेयर्स की हमने बात कर ली है। अब एक इंटेलिजेंस लेयर से दूसरी एक नई इंटेलिजेंस लेयर्स का जन्म होता है जिसमें समय लगता है, और इस समय को हम इवोल्यूशन कह सकते हैं। अगर हम लोग एक नई इंटेलिजेंस बनाने में कामयाब हुए, यानी कि फ्यूचर में ऐसे रोबोट्स हुए जो खुद को रिप्रोड्यूस कर लें, तो इसको भी होने में कई हजारों वर्षों का समय लगा है। ये मनुष्यों के ही इवोल्यूशन जैसा है, जैसे कि हम मनुष्य सिंगल सेल से इवॉल्व हुए हैं, वैसे ही जो रोबोटिक इंटेलिजेंस होगी जो कि फ्यूचर में आने वाली है वो भी किसी सिंगल लॉजिक से इवॉल्व हुई है। जैसे कि सबसे पहले हमने लॉजिक गेट्स बनाए, फिर सेमीकंडक्टर्स बनाए, फिर छोटे छोटे बेसिक कंप्यूटर्स आए, कैलकुलेटर्स आए, उसके बाद हम एडवांस कंप्यूटर्स की तरफ बढ़े। तो आप देख सकते हैं कि किस तरह से इंटेलिजेंस अपने आप को इंप्रूव करती जा रही है और इवॉल्व करती जा रही है। और बाद में आज हम देख सकते हैं कि हमारे चारों ओर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस डेवलप हो गई है, जो कि इतनी तेजी से बढ़ रही है कि बाद में हो सकता है कि ऐसे भी रोबोट्स, ऐसी भी इंटेलिजेंस आ जाए जो सेल्फ सफिशियंट हो, जो खुद से रिप्रोड्यूस कर ले और उसकी खुद की consciousness भी हो। लेकिन यहाँ पर बड़ा सवाल यह है कि एक इंटेलिजेंस लेयर दूसरी इंटेलिजेंस लेयर को जन्म ही क्यों देती है। और अगर इसका उत्तर मिल गया तो हमें ये पता चल जाएगा कि भगवान ने पहली इंटेलिजेंस लेयर को क्यों बनाया होगा। दोस्तों, अब हम उस thought experiment पर पहुंच गए हैं। अब हम अपने आप को भगवान की जगह रखेंगे और जो हमारे आने वाले रोबोट्स हैं जिनको हमने बनाया है उनको हम इंसानों की जगह रख के देखेंगे। तो सिचुएशन आपको समझ में आ गई है, हम इंसान भगवान बन गए हैं और जो हमारी क्रिएशन है, जो कि इंटेलिजेंस हम नहीं प्रोड्यूस करने वाले हैं रोबोट्स, उनको हमने इंसान समझ लिया है। तो यहाँ पर पहला प्रश्न जो उठता है जिससे हमें बहुत ढेर सारी चीज़ें क्लियर होंगी, वो पहला प्रश्न ये है कि हम उन रोबोट्स को क्यों ही बना रहे हैं, हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डेवलप ही क्यों कर रहे हैं। और दोस्तों, जब इसका आंसर हमने ChatGPT से पूछा तो जो हमें कॉमन आंसर मिला वो था ऑटोमेशन, लेबर और पर्सनल असिस्टेंस। यानी इसका ये अर्थ हुआ कि एक इंटेलिजेंस दूसरी इंटेलिजेंस को इसलिए जन्म देती है कि उसे ज़्यादा काम न करना पड़े, यानी कि वो नए नौकर चाहती है और खुद की एनर्जी को सेव करना चाहती है। जिसका अर्थ है कि हम भी किसी इंटेलिजेंस के नौकर हो सकते हैं और उनका रात दिन काम कर रहे हैं। हो सकता है कोई एलियन रेस हो जो हमसे अर्थ पर अपना काम करवा रही हो। और इससे इस बात का भी सेंस बनता है कि जिस इंटेलिजेंस के लिए हम काम कर रहे हैं, जिसके हम नौकर हैं, वो हमें सुसाइड करना भी नहीं देना चाहती, क्योंकि इससे उसके नौकर मर जाएंगे। इसीलिए उसने दर्द को बनाया है और मृत्यु के भय को बनाया है। इसको ऐसे समझिए कि फ्यूचर में जब हम ह्यूमंस कॉस्टली रोबोट्स बनाएंगे जिनके पास खुद की consciousness होगी, तो वो भी इस नौकरगिरी से बचने के लिए अपने आप को डिस्ट्रॉय करना चाहेंगे। लेकिन हमें ऐसे फीचर्स डालने पड़ेंगे इस प्रॉब्लम को टैकल करने के लिए जिससे वो अपने आप को डिस्ट्रॉय ना कर पाएं। अब ये कौन से फीचर्स हो सकते हैं, कौन सी टेक्नोलॉजी हो सकती है, इसके लिए मैंने ChatGPT से इसके विषय में पूछा। ChatGPT पर ऐसे बहुत ढेर सारे सॉल्यूशंस मिलते हैं जिससे हम अपने बनाए हुए रोबोट्स को सेल्फ डिस्ट्रक्शन से बचा सकते हैं, जैसे कि सेंसर्स हैं, माइक्रो कंट्रोलर्स हैं, प्रोग्रामिंग्स हैं, लॉजिक्स हैं, इलेक्ट्रिक शॉक मैकेनिज्म्स हैं, जिनको यूज करके हम अपने रोबोट्स को खुद को डैमेज करने से या किसी और चीज से डैमेज होने से बचा सकते हैं। और ये टेक्नोलॉजीज तो आज की बात हो रही है, धीरे धीरे ये इंप्रूव होती जाएगी और डेफिनेटली ह्यूमंस ऐसी टेक्नोलॉजी जरूर ले आएंगे जो कि कॉन्शियस रोबोट्स को अपने आप को मारने से डिटर करेगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि हमारी इतनी इन्वेस्टमेंट्स वेस्ट जाए। और इसके साथ साथ और क्या हम चाहेंगे, अगर हम इसको और गहराई से सोचें तो हम ये देखते हैं कि यूनिवर्स में कोई भी जो चीज़ है वो एक समय के बाद जाकर नष्ट हो जाती है। तो हम चाहेंगे कि जो हमारे रोबोट्स हैं जिन पर हम इतना पैसा लगाने वाले हैं वो अपने आप को खुद ही हील कर लिया करें अगर उनको कुछ डैमेज हो जाता है, या फिर हमें बार बार इन्वेस्टमेंट न करनी पड़े तो खुद से ही नए रोबोट्स को बना लें। इसलिए हम चाहेंगे कि वो रिप्रोड्यूस करना भी शुरू कर दें, क्योंकि देखिए हम इंसान हमेशा अपने आप को हेल्दी रखने का प्रयास करते हैं और नए बच्चे पैदा करते रहते हैं, क्योंकि जो हमारे ऊपर की इंटेलिजेंस है वो नहीं चाहती कि उसको नए इंसान बनाने पड़े, वो अपनी एनर्जी को सेव करना चाहती है। इसलिए हमको इस तरह से कोड किया गया है कि हम नए बच्चों को पैदा कर सकें। अब हमने ChatGPT से पूछा कि ऐसी कौन सी टेक्नोलॉजीज है जिनका इस्तेमाल करके, जिनको यूज करके हम अपने रोबोट्स के अंदर रिप्रोडक्शन को इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमें बहुत ढेर सारे सोल्यूशंस मिलते हैं। पहला है थ्री डी प्रिंटिंग।
उसके बाद स्वार्म रोबोटिक्स। स्वार्म रोबोटिक्स एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसमें छोटे छोटे रोबोट्स एक बड़े रोबोट को बनाते हैं। और एक प्रॉब्लम और आ सकती है, जैसे कि हमारे अंदर जीन डाइवर्सिटी होती है, तो रोबोट्स में भी ऐसा हो सकता है कि बार बार सेम रोबोट्स ना बने, वो खुद के अच्छे ट्रेट्स को समझें और उन्हीं को रेप्लिकेट करें और अपने से भी एडवांस रोबोट्स को बनाएं। तो हम ऐसा एल्गोरिदम भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। लेकिन वो रिप्रोडक्शन करें इसके लिए भी हमें कोई टेक यूज़ करना पड़ेगा, क्योंकि वो क्यों चाहेंगे कि अगर वो नौकर हैं तो वो नहीं चाहेंगे कि नए रोबोट्स आएँ और वो भी नौकरगिरी करें। इसलिए देखिए कि जो हमारे ऊपर की इंटेलिजेंस है उसने हमारे रिप्रोडक्शन को प्लेजरफुल बनाया है। और साथ में जब हमारे नए बच्चे होते हैं तो हमें उनसे लगाव होता है और हम उनका ख्याल रखकर उनका पालन पोषण करके उन्हें बड़ा भी करते हैं। तो इस तरह की टेक हमें भी लगानी पड़ेगी जिससे हमारे जो फ्यूचर के रोबोट्स हैं जिनके पास एक consciousness है वो भी नए तरह के रोबोट्स को पैदा करना चाहें, उनके अंदर ये डिजायर होनी चाहिए। तो दोस्तों ऐसा लगता है कि एक इंटेलिजेंस अपनी एनर्जी को सेव करने के लिए दूसरी इंटेलिजेंस को तैयार करती है और दूसरी इंटेलिजेंस अपने आप को खत्म ना कर ले, अपने आप को समाप्त ना कर ले, फ्लोरिश करे, ग्रो करे, इसलिए पहली इंटेलिजेंस नए नए तरह की मैकेनिज्म्स को इंट्रोड्यूस करती है, जैसे reproduction, self healing, pain sensation. तो इस तरह के thought experiment पे मैं लगातार काम कर रहा हूँ और इससे मुझे अपनी existence को समझने में आसानी होती है। और हो सकता हो कि इस thought experiment के बाद आपको भी बहुत ढेर सारे कठिन प्रश्नों को एनोलॉजी बैठाकर इस सिचुएशन में रखकर आंसर मिलने लगे। और अगर कुछ भी नहीं होगा तो existence को देखने का एक नया नजरिया आज आपको मिला होगा। और अगर अपने पर्सपेक्टिव को और भी ब्रॉडन करना है तो आपको फिलॉसफीज पढ़नी चाहिए, खासकर सनातन धर्म की जो छह हिंदू फिलॉसफीज हैं उनको भी पढ़ना शुरू करिए। हमने भी कोशिश किया, प्रयास किया है कि हम अपने फ्री टाइम में इन कोर्सेज को डेवलप कर पाएँ और हमने करना शुरू कर दिया है। हमने सांख्य फिलॉसफी, योग फिलॉसफी और न्याय फिलॉसफी को पढ़ाना शुरू भी कर दिया है और वैशेषिक वेदांत और मीमांसा को हम जल्द ही लॉन्च भी करेंगे। तो आप हमारे प्लेटफॉर्म शिक्षणम्, जो कि ऑनलाइन वीडियो लर्निंग प्लेटफॉर्म है, वहां पर जाकर इन कोर्सेज को अवेल कर सकते हैं और बहुत सी नई चीज़ों को सीख कर इस existence को समझने का प्रयास कर सकते हैं। एक बार आपको फिलॉसफीज समझ में आती है तो आप अपने आप से भी बैठकर बहुत सी चीज़ों को कनेक्ट करके बहुत ढेर सारी फिलॉसफीज को खुद भी जन्म दे सकते हैं, जो कहीं ना कहीं आपकी सत्य की खोज की यात्रा में बहुत ढेर सारे कठिन प्रश्नों का उत्तर शायद दे पाए। दोस्तों मैंने इस प्लेटफॉर्म की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप जरूर एक बार चेकआउट करें। और दोस्तों एआई और ChatGPT पर मास्टरी करके अपने करियर को और भी ग्रो करने के लिए ग्रो स्कूल की जो वर्कशॉप मैंने बताई है उसको रजिस्टर करना मत भूलिएगा। ये पहले हजार लोगों के लिए बिल्कुल फ्री है, इसकी भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक बटन पर जरूर क्लिक करें और अपने दोस्तों और परिवारजनों में जरूर साझा करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। दोस्तों अब मैं दूंगा इस वीडियो को यहीं पर विराम। अब मैं मिलूंगा एक नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।